क्या होगा अगर यदि किसी देश का export रुक जाए? export से होती है डॉलर की इनकम। अब यदि डॉलर आना बंद हो जाए तो वो देश की अपनी जरूरत की चीजें इंटरनेशनल मार्केट से नहीं खरीद पाएगा, क्योंकि इंटरनेशनल ट्रेड डॉलर में होता है। और कुछ यही हाल हमारे पड़ोसी देश Pakistan का हो रहा है। पाकिस्तानी शिपिंग एजेंट्स ने गवर्नमेंट को चेतावनी दी है कि Pakistan के सारे exports बंद हो सकते हैं। इसकी वजह है फॉरेन शिपिंग कंपनीज को टाइम पर डॉलर पेमेंट का नहीं हो पाना है। दोस्तों, एक शिपिंग लाइन और शिपिंग कंपनी उस कंपनी को बोलते हैं जिसकी लाइन ऑफ बिजनेस शिप्स की ओनरशिप और माल ढुलाई यानी फ्रेट ट्रांसपोर्टेशन की होती है। ये कंपनी ज्यादातर यूरोपियन होती है और उन्हें डॉलर्स में पेमेंट मिलता है। Pakistan के लिए शिपिंग क्राइसिस इसलिए गहरी है क्योंकि बॉर्डरिंग कंट्रीज को छोड़ दे तो Pakistan का ऑलमोस्ट सारा इंटरनेशनल ट्रेड सी के जरिए होता है। Pakistan का sea borne trade foreign shipping lines पे हेवीली डिपेंडेंट है। फॉरेन शिपिंग कंपनीज अब Pakistan से कार्गो ट्रांसपोर्ट पर बैन लगाने के लिए सोच रही है क्योंकि उनके लिए कार्गो वॉल्यूम भी रिड्यूस हो गया है। अगर इंटरनेशनल ट्रेड ब्लॉक होता है तो Pakistan की इकोनॉमिक सिचुएशन और बिगड़ जाएगी।